नमस्कार, Bharat Samachar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रियव्रत दीक्षित और इस वक्त हम पहुंच चुके हैं राम की नगरी अयोध्या में। यहां पर देख सकते हैं किस तरीके से हम लता चौक पर मौजूद है। यहां पर जो भीड़ है वो देख सकते हैं किस तरीके से पूरी राममय हुई पड़ी हुई है अयोध्या नगरी और यहाँ पर भक्तों का तांता लगा हुआ है। जिस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हमारे साथ तमाम प्रभु राम के भक्त हैं। एक बार जोर से लगाइए जयकारा। देखिए जयकारे की जो गूंज है वो आप सुन सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर जो भक्तिमय माहौल बना पड़ा हुआ है और ठंड भी बिल्कुल प्रचंड है और लेकिन यहाँ पर जो आस्था है वो ठंड पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है।
गर्मी है,
देख रहे हैं, सुन रहे हैं आप लोग किस तरीके से राम नाम की ग-, गर्मी हुई है,
एकदम एकदम राम नाम की गर्मी है। पूरी अयोध्या राममय हो गई है।
किस तरीके से बदलाव देख रहे हैं अयोध्या में।
पूरा बहुत बदलाव देख रहे हैं। पहले जैसे यहाँ पर आप रामपैड़ी पे अगर आए होंगे, आज, अ, 2013 में आए होंगे, आप देखे होंगे इसी जो है रामपैड़ी में जो है काइयाँ सड़ती थी, गायें गोबर कर देती थी, कितना गंदगी रहती थी, सरकार तब ध्यान नहीं देती थी। लेकिन जब से योगी जी आए हैं 17 से और 14 से जो है modi जी आए हैं, तब से अयोध्या का विकास अपने चरम सीमा पर है, बहुत विकास हो रहा है।
22 जनवरी की क्या कुछ तैयारी है? क्या तैयारी है 22 जनवरी की?
22 जनवरी की ये तैयारी है कि रामलला का जो है उत्सव हो रहा है और प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। भगवान राम को बास दिए जाएंगे सात प्रकार के।
आपकी क्या तैयारी है?
हमारी ये तैयारी है, जोर जोर से जयकारे से तैयारी, वो सनातन धर्म की।
तो यहाँ पर भक्ति की कोई कमी नहीं मिल रही है। किस तरीके से देखते हैं अयोध्या में बदलाव जो हुए हैं, जिस तरीके से देखा जाए, अ, एक लंबी लड़ाई लड़ी गई है, 5 सदी की, 500 सालों की जो लड़ाई लड़ी गई है, 2019 में फिर फैसला आया और अब 24 लग गया है, अ, निर्माण होते होते। और यहाँ पर देखा जाए तो किस तरीके से बदली हुई है अयोध्या देख रहे हैं?
अयोध्या तो इतनी बदल गई है जिसकी कोई तुलना ही नहीं है। पहले तो फैजाबाद नाम था, लोग फैजाबाद नाम से नहीं जानते थे। आज पूरे देश देश में अयोध्या की गूंज है, पूरे विश्व में अयोध्या की गूंज है। हाँ, आप इसी रामपैड़ी की बात करते हैं, इसी रामपैड़ी पे काई जमती थी। पाँच सौ, पाँच साल बीत जाते थे, कोई मुख्यमंत्री कोई मंत्री यहाँ तक नहीं आता था। आज योगी जी हैं, हाँ, बदलाव नजर आ रहा है।
अब बदलाव नजर आ रहा है। चलिए चलिए और भी दिखाते हैं। देखिए किस तरीके से यहाँ पर बजरंग बली का गदा लेकर यहाँ पहुंचे हुए। कहाँ से आए?
हम वृंदावन से आए हैं, पैदल पैदल आए हैं। काफी समय लगा है हमको अयोध्या आने में, हमें लगे हैं करीब सत्रह दिन लग गए हैं।
कितने दिन लग गए? 17 दिन का लंबा संघर्ष और उसके बाद यहाँ पर अयोध्या पहुंचकर कैसा लग रहा है?
आ, बहुत अच्छा लग रहा है। कैसा लगेगा यहाँ तो ऐसा लग रहा है जैसे प्राण बस गए हों, यहाँ एक नई ऊर्जा आ गई हो। अरे जहाँ भगवान
गदा आप ये अयोध्या से ही लेके आए?
नहीं नहीं, वहीं से हमारे वृंदावन से, चूंकि वहाँ दरबार लगता है हमारा, बालाजी का दरबार लगता है, तो उस दरबार के ही, क्योंकि देखिए राम जी जहाँ हैं वहां से पहले हनुमान जी आ जाते हैं, आपको पता होगा, क्योंकि हनुमान जी हैं तब राम जी में ताकत बनती है। हाँ, और बहुत लोग उल्टा गदा साथ भरने, भूत पिशाच निकट नहीं आवे।
गदा साथ रखने का क्या मतलब है?
अब पहला, अब पता है आपको, पहले भूत दिखाई नहीं देता था, रात्रि में मिलता था।
महावीर जब नाम सुना।
अब आजकल राजनीति में भूत ज्यादा पैदा हो गए हैं, है ना? तो वो राजनीति के भूत वालों को जो है, एक गदा है जो राजनीति में अंट संट बोल रहा है, उसके खोपड़ी में गदा।
चलिए राजनीतिक बात नहीं करेंगे, राम की भक्ति की बात करेंगे। कहाँ से आए?
हम नंदीग्राम से आए हैं, जहाँ पर भरत जी ने
जी जी जी।
अभी एक बताइए, राजनीति की बात, जो आदमी राम की गाली दे रहा है, वो कह रहा है कोई ऐसा आएगा, उस पर बात ही नहीं करेंगे आप, फिर क्या बात करने आए हैं आप यहाँ?
राज भक्ति किस तरीके से?
बात राजनीति, बात राजनीतिक नहीं है। जो हमारे राम का नहीं वो किसी काम का नहीं।
चलिए उनको जनता चौबीस, चौबीस में जनता उनको नतीजा दिखा देगी। देख रहा है किस तरीके से यहाँ पर भक्ति में पूरा माहौल बना हुआ है। और कहाँ से आए?
नंदीग्राम से हम नंदीग्राम से आए हैं, जहां भरत जी ने जो है चौदह वर्ष जो है तपस्या की। उन्होंने भाई भाई के भाई भाई के प्रेम को जीवंत अमर कर दिया। भरत जी जो है महलों के महर्षि और साकेत के संत के नाम से जाना जाता है। भरत जी का जीवन जो है बहुत बढ़िया रहा।
नंदीग्राम से कुछ लाए हैं प्रभु राम के लिए?
नंदीग्राम से अभी बाईस तारीख को वहां पे भव्य और दिव्य कथा प्रारंभ हो रही है, उसी दिन भंडारा भी रहेगा। बहुत दिव्य व्यवस्था वहां पर है।
कहाँ से आए चाचा?
हम महाराष्ट्र से आए हैं और कल मोदी जी हमारे महाराष्ट्र में नासिक में थे, तो ऐसे ही जैसे ऐसे अयोध्या जी में वातावरण है, कल वैसे नासिक में वातावरण था।
अरे महाराष्ट्र से।
और जहां मोदी पैर रखते हैं वहां डेवलपमेंट है, जो हमें दिख रहा है। डबल इंजन की सरकार, डबल इंजन की सरकार, हमने सब सरकार देखी है
ब्रांड है, ब्रांड मोदी जी, ब्रांड है,
क्या कह-, क्या कहना चाह रहे हैं
महाराष्ट्र में।
ब्रांड है। अभी आप देखिए लक्षद्वीप गए थे मोदी जी, पंद्रह हजार से ऊपर लोग वहां पर, जो मालदीव था वहां का टिकट कटवा लिए, रिटर्न, रिटर्न करवा लिए।
चाचा? कहाँ से आए?
समय में ब्रांड है हमारे।
महाराष्ट्र.
महाराष्ट्र से।
हाँ
लंबा समय तय करके आए हैं आप, यहाँ पहुंचे हैं।
हाँ, हम बच्चा ये
मराठी बोला, मराठी खूप दिवस झाले।
हा वेदशास्त्र संपन्न आहे, ते प- म- ह्याच्यासाठी आलेलो होतो आम्ही।
आम्ही हम यहाँ से वेद पारायण के लिए आए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, भक्तिमय माहौल पूरा बना हुआ है। देख, देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर पूरा जो माहौल है वो भक्तिमय बना पड़ा हुआ है। और यहाँ पर प्रभु राम की भक्ति में, आस्था में कोई भी कमी नहीं है। इस वक्त हम लता चौक पर मौजूद हैं और Bharat Samachar आप तक हर हर पल पल की पल पल की अपडेट पहुंचा रहा है। पूरे दिन हमारी लगातार कवरेज जारी है और हमारे अलावा और भी हमारे सहयोगी अयोध्या में मौजूद हैं, उनकी सीधी अपडेट आप तक पहुंचाते हैं।
अहमदाबाद से चलकर अयोध्या पहुंचे तमाम लोग, आप देख सकते हैं तस्वीरों में एकीकरण का जो है वो वस्त्र धारण किए हुए हैं। जय श्री राम जो है वो सीने पे लिखा हुआ है और पीठ पे लिखा हुआ है। रामचरितमानस यात्रा चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से ये लोग सब लोग यहाँ पर आए हुए हैं और सब एक ही कलर में नजर आ रहे हैं। बात करते हैं, सर कहाँ से आए हैं आप लोग?
हम अहमदाबाद गुजरात से आए हैं।
यहाँ पे क्या कहे, किस लिए आए हैं?
भगवान का दर्शन करने आए हैं।
भगवान का दर्शन करने के लिए। तो क्या ये यात्रा कोई क-, कोई यात्रा लेकर आए हैं यहाँ?
यात्रा लेके आए हैं हम, इक्यावन गज की ध्वजा लेके आए हैं।
इक्यावन गज की हम ध्वजा चढ़ाने हनुमानगढ़ी पे आए हैं। हम लोग सारे श्रद्धालु अहमदाबाद से यहाँ पे।
तो इक्यावन गज की गदा वो ध्वजा चढ़ा दिया
हाँ जी, हाँ जी, हनुमानगढ़ी पे चढ़ा दिया, भगवान का आशीर्वाद ले लिया, अब प्रस्थान करेंगे अहमदाबाद के लिए वापस।
रामलला के दर्शन नहीं किए आप लोगों ने?
रामलला के दर्शन करने ही जा रहे हैं, रामलला के दर्शन करके आशीर्वाद लेके फिर प्रस्थान करेंगे हम।
अच्छा, तो ध्वजा चढ़ा दिया वहां पे, कायदे से दर्शन हो गए।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत आनंदमय दर्शन हो।
ये प्लान कब बनाया है आप लोगों ने वहां से निकलने का कि हम लोग सब लोग एक साथ चलेंगे, एक ही एक कपड़े में चलेंगे, ये प्लान कब बनाया?
ये कम एक महीने से ये प्लान चल रहा था और फिर सब लोगों ने व्यवस्था की और वहां से फिर प्रस्थान किया हम लोगों ने।
नहीं, ठंड इतनी ज्यादा है और आप लोग मुझे लगता है कि सिर्फ कुर्ते में नजर आ रहे हैं, जबकि
आप मान के चलिए कि ये भगवान की भक्ति का आशीर्वाद है कि जरा भी ठंड का एहसास नहीं हो रहा है। हम लोग प्रातः पाँच बजे सरजू नदी में पांच पांच डुबकी लगा के और आपके सामने देखिए, ना किसी ने स्वेटर पहना है ना जैकेट लिया है। ये भगवान की भक्ति का आशीर्वाद है कि हम लोग बिना ठंड में, इतनी ठंड होने के बावजूद भी हमें जरा भी एहसास नहीं हो रहा है कि ठंड पड़ रही है, जबकि अभी आप मान के चलिए यहाँ दस डिग्री जैसा सेल्सियस होगा।
कम है, हाँ सात आठ डिग्री है।
हाँ, भगवान का आशीर्वाद है, भगवान का आशीर्वाद है।
हमारे गुजरात में इतनी ठंडी पड़ती ही नहीं है, हमारे गुजरात में इतनी ठंडी नहीं पड़ती है जितनी यहाँ पड़ रही है।
जितनी ठंड यहाँ पड़ रही है। तो ये एक क्या विशेष तरह के कुर्ते आप लोगों ने अलग से सिलवाए थे, जैकेट तो अलग से छपवाया है,
जी, ये सारी चीजें अलग से हमने छपवाई है, जैकेट अलग से छपवाए है, कुर्ते अलग से छपवाए हैं, सारी चीजें अलग से।
टी शर्ट अलग से छपवाई है, टी शर्ट भी अलग से छपवाई थी।
हाँ, ये सब सब राम भक्त है। हम पिछले 25 साल से हर साल हमारे यहाँ अहमदाबाद गुजरात में अखंड रामायण का पाठ करते हैं। हर मंगलवार, हर शनिवार हम सुंदरकांड का पाठ करते हैं। भगवान की भक्ति का रस का पान इस कदर हम लोग कर चुके हैं कि हमारी रग रग में अब राम का नाम है।
रग रग में राम का नाम है। देखिए तस्वीरें आप लोग जो है वो आ, किस तरह से देख रहे हैं। यहाँ पे पूरा आ, जो अयोध्या है वो राममय नजर आ रहा है और भगवान की भक्ति में सभी लोग लीन हैं पूरी तरह से। यहाँ पर इक्यावन फीट का जो है वो ध्वजा चढ़ाने के लिए हनुमानगढ़ी पहुंचे थे। भगवान राम के लोग दर्शन करेंगे और उसके बाद फिर गुजरात के लिए रवाना होंगे। बहरहाल तस्वीरें बेहद जगह जगह पर भव्य और दिव्य नजर आ रही हैं, जहां पर लोग तो पहुंच रहे हैं और भगवान राम के दर्शन भी करने के लिए जो है, हाँ क्या कहना चाह रहे हैं?
ये जो गुजरात से आए हैं राम मंदिर के दर्शन करने के लिए, इक्यावन धज की गज की ध्वजा जो लेके आए तो चढ़ाए उन्होंने, लेकिन हम महाराष्ट्र से आए, हमारी तपोभूमि महाराष्ट्र से हम आए हैं, गुजरात के रहने वाले हैं, उत्तर गुजरात के और भारत रक्षा मंच के संगठन मंत्री का दायित्व है मेरा, देवीलाल खेंगार जी राजपुरोहित हूँ मैं, और हमें अनहद खुशी है। लेकिन यहाँ पे पूरी पूरी व्यवस्था है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सभी लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हम, मेरे को सौभाग्य प्राप्त हुआ है, यहाँ से नोता मिला था हमको, मेरे परिवार को यहाँ पे राम जो कथा हो रही है, यहाँ पे पंडाल में जो हवन में बैठने का समय मिला है। जय हिंद, जय भारत, अस्तु भारत माता की जय। वंदे
शुक्रिया बहुत बहुत। आ, तो बहरहाल गुजरात से ही चलकर सब लोग यहाँ पर आए हैं और पूरे भक्ति भाव में विभोर हैं। अयोध्या इस वक्त पूरी तरह से राममय हो चुकी है। देश नहीं बल्कि विदेशों से भी सैलानी और राम भक्त यहाँ पर पहुँच रहे हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये तमाम लोग हैं जो कि नेपाल से चलकर यहाँ पर हनुमान गढ़ी में दर्शन करने के लिए आए हैं और उसके बाद भगवान राम के दर्शन करेंगे। आप तस्वीरों में देखिए कि फूल मालाओं से पूरी तरह से सुसज्जित हैं सभी लोग और यहाँ पर दर्शन करने के लिए आए हैं। और एक विशेष खासियत भी है, जानेंगे। सर, आपने ये रुद्राक्ष की माला हमको पहनाई, ठीक है, और ये गले में क्या टांगे हुए, ये थैली किस लिए टांगे हुए हैं?
हाँ, ये तुलसी की माला है, ये वृंदावन से प्राप्त हुई है, किसी संत ने दिया, तो भगवान राम जी के आशीर्वाद से, हनुमान जी के आशीर्वाद से जप करने का सुबह सुबह मौका मिल जाता है।
हाँ, हाँ, तो ये थैली हमेशा लटकाए रहते हैं आप अपने गले में?
नहीं, हमें हमेशा नहीं रखते हैं, सुबह रखते हैं।
अच्छा,
हाँ, मंदिर में जाते हैं तो इसको ले जाने का प्रयास करते हैं।
नेपाल से चलकर यहाँ पर आए हैं और बहुत मतलब काफी लंबा सफर है आप लोगों का।
हाँ, हम लोग काठमांडू पशुपतिनाथ के बाजू में रहते हैं और अब की हम भगवान अयोध्या रामलला की कृपा से साल में दो तीन बार आते रहते हैं, लेकिन अब की मन में आया कि तेरह चौदह तारीख के बाद बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाएगी, तो रामलला का उत्सव का जो है वो अभी कम से कम दर्शन कर ले, इसलिए हम लोग पूरा दस लोग आए हैं।
कितने लोग आए थे?
हम लोग दस लोग।
दस लोग यहाँ पर चलकर आए हैं। भगवान से ए, क्या मांगा आप लोगों ने, क्योंकि अब तो पूरा पूरी तरह से अयोध्या राममय हो चुकी है,
भगवान से यही मांग रहे हैं कि जो अयोध्या जो अपने डाउन अर्थ में थी, वो अयोध्या का जय जयकार हो रहा है और होगा आगे।
आगे होता रहेगा।
ये योगी जी और हमारे माननीय मोदी जी का
जय हो मोदी जी, जय हो योगी जी।
हाँ, ये ये बात हुई। और उसके अलावा अयोध्या तो पहले भी आए होंगे आप,
हिसाब से मोदी जी लगे हुए हैं। 2014 में मोदी जी चुनाव जीतकर काठमांडू पशुपतिनाथ दर्शन करने आए थे, तो उस समय में मैं मोदी जी के साथ में था, तो उसी समय में हमने बोल दिया भारत का जो है अब उज्जवल भविष्य हो गया,
उज्जवल भविष्य होगा। तो अयोध्या कितनी बदली हुई नजर आ रही है?
पूरा बदल गया, पूरा पूरा। यहाँ तो पहचान में ही नहीं आ रहा कि वो अयोध्या और ये अयोध्या।
अच्छा, बहुत है, बड़ा प्रसन्न नजर आ रहे हैं सब लोग।
हाँ, जय श्री राम।
जय श्री राम। देख रहे हैं आप, जय श्री राम के नारों से अयोध्या गूंज रही है। तमाम जगहों से लोग दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी राम जन्मभूमि और राम मंदिर का डंका बजता हुआ नजर आ रहा है।
अयोध्या में 22 तारीख को भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है और उसको लेकर तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग चीज़ें अयोध्या में देखने को मिल रही हैं। इस वक्त हम श्री मोदनवाल भोग प्रसाद लड्डू की दुकान पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि ये हनुमानगढ़ी के ठीक प्रवेश द्वार पर ये इनकी दुकान है। यहाँ पर तरह तरह के लड्डू और प्रसाद जो है वो नज़र आ जाएंगे। ऊपर चना बेसन का लड्डू है, स्पेशल नारियल लड्डू नीचे आपको जो है वो नज़र आ जाएगा। यहाँ पर स्पेशल खुरचन मलाई पेड़ा भी नज़र आएगा, स्पेशल मलाई लड्डू भी नज़र आएगा, शुद्ध देसी घी का लड्डू नज़र आएगा, स्पेशल चना बेसन लड्डू नज़र आएगा, शुद्ध देसी घी का लड्डू नज़र आएगा और शुद्ध देसी घी के बहुत सारे लड्डुओं का इस तरह से टैग लगा हुआ है। और सबसे खास बात यह है कि ये जीआई टैगिंग का सामान यहाँ पे मिलता है, यानी कि वो सामान जो किसी दूसरी दुकान में ना मिले वो इस तरह की ये दुकान है। और यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग आते हैं प्रसाद लेने के लिए, लगातार भीड़ लगी रहती है। आप देखिए तस्वीरों में कि हनुमानगढ़ी में जो लोग आते हैं और दर्शन करने के लिए जाते हैं वो लगातार यहाँ पर आते हैं और दुकान से लड्डू जो है वो हासिल करते हैं, प्रसाद हासिल करते हैं और ले जाते हैं। ये सिलसिला दिन भर चलता रहता है, इसमें किसी तरह की कोई भी कमी जो है वो नहीं है। आप देख सकते हैं कि भीड़ लगातार जारी रहती है और ये यहाँ पर ये जो लड्डू है वो मुसलसल जो है वो बेचने का काम किया जाता है। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
डब्लू
डब्बू नाम है। सर, ये जीआई टैगिंग का क्या मामला है? आपके लड्डू जीआई टैगिंग वाले लड्डू हैं
जीआई टैगिंग अब अप्रूवल हो गया है।
जी?
अब ये जो है ये तीसरा जो है तिरुपति के बाद बनारस के बाद तीसरा अयोध्या है कि जो ये बन रहा है जीआई टैग का।
अच्छा, जीआई टैग का ये है, मतलब इसका मायने क्या होते हैं कि जो लड्डू कहीं ना मिले, जो प्रसाद कहीं ना मिले।
इसकी क्वालिटी बेटर होती है, क्वालिटी बेटर होती है।
जी, क्वालिटी बेटर होती है, यानी कि ये सामान यही मिलेगा। तो आपकी जीआई टैगिंग कौन से लड्डू का हुआ है? जीआई टैगिंग
बेसन का लड्डू देसी घी का,
देसी घी के बेसन के लड्डू की जीआई टैगिंग यहाँ पे हुई है। तो आपको फिर से हम तस्वीरें दिखाएंगे कि सर कितना कुंटल लड्डू लोग प्रतिदिन चला जाता है, कोई नहीं बता सकता।
सब यहाँ कोई नहीं बता सकता, ये ये कोई नहीं बता सकता।
बिक्री में इजाफा हुआ है, बिक्री में इजाफा हुआ है, बिक्री में इजाफा हुआ है।
हाँ।
जो बेसन का लड्डू है और शुद्ध देसी घी का, यानी कि ये लड्डू जिसकी बात हम कर रहे हैं, ये जो नीचे लड्डू लगे हुए हैं, ये शुद्ध देसी घी बेसन के लड्डू, इनकी जीआई टैगिंग हो चुकी है और ये लड्डू अब यहाँ पर सिर्फ मिलेंगे और इनकी जो क्वालिटी होगी वो दूसरे जगहों से बहुत बेहतर होगी। ये हनुमानगढ़ी के पास की दुकान है और यहाँ पर लगातार भीड़ लगी रहती है और यहाँ पर कई कुंटल लड्डू प्रतिदिन बिकते हुए नजर आते हैं। लोग भगवान को भोग लगाते हैं और इसी दुकान से ज्यादातर लोग लड्डू ले जाना पसंद करते हैं। 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा होनी है। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण तेजी के साथ चल रहा है, उसके साथ ही साथ अयोध्या का भी निर्माण हो रहा है। इस वक्त जिस जगह पर हम मौजूद हैं ये गुप्तार घाट से एक किलोमीटर दूर का एरिया है और यहाँ पर एक द्वीप तैयार किया जा रहा है, यानी कि आइलैंड तैयार किया जा रहा है। आपको सरयू का किनारा नज़र आ रहा होगा, ये सरयू के ठीक किनारे पे जो है वो आइलैंड है, क्योंकि माना ये जाता है कि दोनों तरफ जो है वो इस आइलैंड के सरयू जो है वो बहती हैं। तो ऐसी सूरत में ए, तमाम व्यवस्थाएं यहाँ पर दुरुस्त की जा रही हैं। इस जगह पर रिजॉर्ट बनाया जाएगा, होटल बनाए जाएंगे, रेस्टोरेंट बनाए जाएंगे और लोग यहाँ पर घूमने के लिए आएंगे। कुछ तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि जो कि तैयारियां यहाँ पर मुकम्मल की जा रही हैं। आप देख सकते हैं कि ये आइलैंड द्वीप पे एक झंडा लगाया गया है, एक बेहतर रेस्टोरेंट का स्वरूप इसको जो है वो दिया जा रहा है और दीगर चीज़ें भी यहाँ पर तैयार की जा रही हैं, यानी कि जो सैलानी आएंगे दूर दराज से वो आइलैंड भी घूमने आएंगे कि अयोध्या में एक आइलैंड भी बनकर तैयार है। इसके लिए लगातार काम जारी है। दूसरी तरफ की हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, यहाँ पर भी कपल्स के बैठने के लिए और अन्य चीज़ों के लिए व्यवस्थाएं चुस्त और दुरुस्त की जा रही हैं। काम लगातार जारी है और प्राण प्रतिष्ठा के बाद ये सारी की सारी चीज़ें आम लोगों के लिए खोलने का काम किया जाएगा। पर्यटन विभाग की तरफ से, वन विभाग की तरफ से तमाम सारी चीज़ें की जा रही हैं और तैयारियां पूरी ज़ोरों पर चल रही हैं। कुछ पौधे और पेड़ जो है वो भगवान राम के समय के लगाए गए हैं, यानी रामायण कालीन पेड़ पौधों का रोपण भी किया गया है और ये वन विभाग को इसको जिम्मेदारी मिली मिली थी। पर्यटन एवं वन विभाग द्वारा जो है वो ये काम किया जा रहा है। दूसरी तरफ की आपको हम थोड़ी देर में तस्वीरें दिखाएंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा एरिया है और बहुत बड़े एरिया में ये सारी चीज़ें बनकर तैयार की जा रही हैं। आने वाले समय में अयोध्या और भी भव्य और दिव्य नज़र आने वाली है। इसको देखते हुए यहाँ पर तमाम पर्यटक भी आएंगे और सैलानियों का भी हुजूम यहाँ पर लगने वाला है। अयोध्या में सांस्कृतिक विरासत को संभालने के लिए और संवारने के लिए लगातार काम हो रहा है। इस वक्त हम सरयू के किनारे मौजूद हैं, गुप्तार घाट के पास में आपको हम तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये वो इलाका है जो कि टापू के रूप में जाना जाएगा और इसमें भगवान राम से जुड़ी हुई तमाम यादें सहेज कर रखी जाएंगी। ये पूरा आइलैंड 75 एकड़ में बनकर तैयार हो रहा है और इसमें बहुत सारी सुविधाएं देखने को मिलेंगी। यानी पौराणिक रूप से या ये कहिए कि त्रेता युग के दौर से जो लोग भी यहाँ पर घूमने आएंगे उनको धोती कुर्ता पहनना पड़ेगा और साथ ही साथ खड़ाऊ पहनना पड़ेगा। फर्स्ट फेज में अभी ए, कई चीज़ें जो है वो बनकर तैयार हो रही हैं और दूसरी तरफ गौशाला वगैरह भी बनाई जा रही है। हालांकि यहाँ पर रेस्टोरेंट और दीगर चीज़ें भी बनाई जाएंगी और उसका निर्माण भी जल्द ही किया जाएगा। काम लगातार जारी है। ये तस्वीरें जो हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से सरयू के किनारे यहाँ पर एक ज़बरदस्त आइलैंड जो है वो बनकर तैयार हो रहा है और बहुत सारे लोग यहाँ पर एक समय में आएंगे। आप ये देखिए कि यहाँ पर गौशाला तैयार की जा रही है और ये गौशाला कहीं ना कहीं, आ, यहाँ पर अब 22 तारीख के बाद गायें आएंगी और ब-, तमाम लोग भी यहाँ पर घूमने के लिए आएंगे। बहरहाल जो तस्वीरें हैं वो सरयू के किनारे की बेहद भव्य और दिव्य नज़र आ रही हैं। यहाँ पर जो ये आइलैंड बनकर तैयार हो रहा है ये अपने आप में बेहद सुंदर होगा और ये पूरे व-, जो वैदिक काल है या ये कहा जाए कि प-, त्रेता के ज़माने की यहाँ पर चीज़ें नज़र आने वाली हैं। यहाँ पे बहुत सारी तैयारियां चल रही हैं। ये क्या बन रहा है और ये कब तक बनकर तैयार हो जाएगा?
ये अभी तो हम लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं। ये राम अनुभव केंद्र है और ये 75 एकड़ में हम लोग इसको डेवलप करेंगे। तो सबसे पहले हमारा फर्स्ट फेज में है वैदिक विलेज बनेगा, जिसमें आपको जितने भी यहाँ हमारे पर्यटक आएंगे तो वो एक आध्यात्म जीवन की तरफ जो अग्रसर होना चाहेंगे उनके लिए हमारे पास व्यवस्था होगी। जो बाहर से आएंगे देखने के लिए, घूमने के लिए, तो उनके सारी व्यवस्थाएं हम रखेंगे यहाँ पे। धोती कुर्ता में बाकायदा रहेंगे, खड़ाऊ में रहेंगे और अध्यात्म की तरफ जैसे उनको आधुनिक जीवन में तो लोग जान ही नहीं रहे प्राचीन काल में क्या हो रहा था, वो जितनी राम जी से जुड़ी हुई चीज़ें थी वो हम यहाँ दिखाने का प्रयास करेंगे। और अभी तो हमारा काम चल ही रहा है, बहुत तेज़ी से चल रहा है और हम लोग सोच चाहेंगे कि इसको जितना जल्दी बना सकें। हम अभी उसके लिए टाइम नहीं लगा।
क्या रेस्टोरेंट वगैरह भी यहाँ पे बनाएंगे?
हाँ, रेस्टोरेंट भी बनेगा, रेस्टोरेंट भी रहेगा, लोगों को खाने के लिए, रहने के लिए समुचित व्यवस्थाएं हम लोग करेंगे यहाँ।
ये गौशाला बनाई जा रही है यहाँ पर।
हाँ, अभी तो गौशाला बनाई जा रही है। ये आप देख रहे हैं पर्णकुटी ही बनी हुई यहाँ पे। जितनी भी ये जैसे झोपड़ी आप देख रहे हैं ऐसे ऐसे हमारे पास बनेंगी। और अब 22 के बाद, 22 जनवरी के बाद हमारी गौ माता आएंगी, यहाँ रहेंगी। अभी तो हमारी व्यवस्थाएं चल रही हैं, साफ सफाई हो रही है और बन रहा है। बन के फिट हो जाए तो मैं लाऊंगा।
अच्छा, बन के फिट होने के बाद लाएंगे। तो, आ, रोजाना के क्या कुछ सैलानियों के लिए भी कोई व्यवस्था यहाँ?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं। अभी हमारा फर्स्ट फेज में बस वैदिक विलेज बन रहा है जिसमें हमारी 30 पर्णकुटी बनेंगी, बांस बल्ली से जो बन रही हैं।
और उसके बाद सेकंड फेज़ में हमारा राम अनुभव केंद्र बन रहा है। तो अभी धीरे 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 जैसे कंप्लीट होता है, उसके बाद दूसरा होगा, दूसरे के बाद तीसरा होगा, ऐसे ऐसे करके हमारे पास और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो फर्स्ट फेज में अभी हमारे पास वैदिक
पूरा आइलैंड बनकर तैयार है। आने जाने के लिए क्या व्यवस्थाएं होंगी यहाँ से?
आने जाने के लिए बोट से आना रहेगा सर।
बोट से आना पड़ेगा यहाँ पे, तो बोट वगैरह के इंतजाम?
हाँ, बोट बोट हमारे पास है, परमानेंट बोट है। बोट से आप गुप्तार घाट से आप हमारे आइलैंड पे आएंगे, बोट से ही आना जाना रहेगा सर।
बोट से आना जाना रहेगा। इसके लिए कोई किराया वगैरह भी सुने?
अभी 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 कोई डिसाइड नहीं किया गया है। अभी तो हम लोग बस आप लोगों की सेवा में लगे हुए हैं, जनता की सेवा में लगे हुए हैं। इसको बनाएंगे, उसके बाद ही बता सकते हैं सर।
तो यहाँ पे बहुत सारी जो ये आइलैंड पूरा तैयार हो रहा है, यहाँ पर आने का रास्ता सिर्फ बोट से होगा और यहाँ पर राम अनुभव केंद्र बनाया जाएगा। भगवान राम से जुड़ी यादें वहाँ पर देखने को मिलेंगी और जो कुटियाँ तैयार हो रही हैं वहाँ पर लोग रहेंगे, धोती कुर्ता पहनेंगे और प्राचीन युग के जीवन का आनंद यहाँ पर ले सकेंगे। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा से पहले तमाम घाटों को भी सजाने और संवारने का काम किया जा रहा है। इस वक्त हम उस घाट पर मौजूद हैं जहां के बारे में ये कहा जाता है कि भगवान राम ने यहीं पर समाधि ली थी और यहां पर अंतिम बार उनको देखा गया था और उसके बाद फिर वो दोबारा नज़र नहीं आए। आप तस्वीरों में देखिए कि इस घाट को भी सजाया और संवारा जा रहा है। लगभग 600 मीटर गुप्तार घाट को जो है वो इस तरह से प्लास्टिक के आप बैरिकेड्स लगाकर इसको पानी में डाला जाएगा और यहाँ पे जो सरयू स्नान करने के लिए लोग आते हैं वो कम से कम उसी बैरिकेड्स के अंदर रहें, बाहर ना जाएं, गहराई में ना जाएं ताकि कोई हादसा ना हो सके। आप देखिए कि कितनी तेज़ी के साथ ये काम किया जा रहा है और ये पूरे घाट पर लगाया जाएगा। लगभग 600 मीटर यानी आधे किलोमीटर से भी ज़्यादा गुप्तार घाट पर इस तरह से ये लगाए जाएंगे बॉक्सेस और इनको पानी में डाला जाएगा ताकि इसमें कोई भी अंदर ना जा सके, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि गाहे बगाहे तमाम घटनाएं होती हैं, तमाम चीज़ें नज़र आती हैं, तो उन सब घटनाओं से बचने के लिए ये काम लगातार जारी है। अयोध्या में एक तरफ राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, वहीं दूसरी तरफ अयोध्या को सजाने संवारने का भी काम किया जा रहा है। तमाम दृष्टिगत रखते हुए इन सब चीज़ों को तैयार किया जा रहा है, क्योंकि गुप्तार घाट भी सज रहा है, संवर रहा है। यहाँ पर बहुत सारे बोट्स वगैरह भी लगाए गए हैं और साथ ही साथ और भी तमाम चीज़ें यहाँ पर व्यवस्थाएं की जा रही हैं। आप देखिए कि उस जो बीच में जो स्पेस है सर, सरयू के दोनों तरफ, वहाँ पर कुछ मोटर बाइक्स भी हैं जो रेगिस्तान में चलती हैं, उनको भी खड़ा किया गया है कि जो भी सैलानी यहाँ पर आएंगे वो कम से कम इन सभी चीज़ों का आनंद ले सकें। क्रूज़ भी यहाँ पर चलाया जाएगा गुप्तार घाट पर। यहाँ पर लोग बैठकर एंजॉय कर सकेंगे, क्रूज़ के ज़रिए तमाम चीज़ों का आनंद ले सकेंगे। तो इस तरह की बहुत सारी व्यवस्थाएं, स्टीमर वगैरह चलाए ही जा रहे हैं। अभी लोग आते हैं, सैलानी आते हैं, इसका मज़ा लेते हैं। तो बहुत सारी सुविधाओं का यहाँ पर ख्याल गया है और आने वाले समय में यहाँ पर जो है वो और भी व्यवस्थाएं नज़र आएंगी, चाक चौबंद नज़र आएंगी। फिलहाल घाट को सजाने और संवारने का काम बदस्तूर जारी है।
अयोध्या में प्रभु श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर हर एक जगह पर तैयारियां चल रही हैं। अयोध्या को सजाया और संवारा जा रहा है। इस समय हम राम की पैड़ी पर मौजूद हैं। मेरे पीछे की तस्वीरों में आप देख सकते हैं, यहाँ पर रंगोली के माध्यम से प्रभु श्री राम के भव्य और दिव्य मंदिर की तस्वीर बनाई जा रही है और उन्हीं के साथ साथ में राम और लक्ष्मण मंदिर में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तमाम जो आर्टिस्ट हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से रंग बिरंगे कलर के माध्यम से इनको भरने का काम कर रहे हैं और भरने के बाद जिस तरीके की जो तस्वीर है वो अगर आपके सामने आएगी, मैं चाहूँगा एक बार आप वो तस्वीर दिखाइए। आप देख सकते हैं कि इस तरीके की कुछ तस्वीर होगी जब ये पूरी रंगोली फुल हो जाएगी। हमारे साथ यहाँ पे कलाकार भी मौजूद हैं जो इसको बना रहे हैं। ये बताइए कितने दिन में ये रंगोली जो है वो पूरी हो जाएगी? और
ये अभी तीन बजे तक कंप्लीट हो जाएगी।
तीन बजे तक कंप्लीट हो जाएगी।
जी।
तो इसको आप लोग बना रहे हैं, कुछ खास सोचा होगा कि प्रभु श्री राम का मंदिर बन रहा है इसलिए इसको बनाना? जी
हम आपसे कहे थे, हमसे मत पूछिए।
कोई बात नहीं, हमारे साथ और भी कलाकार मौजूद हैं। ये बताइए कैसे मन में आपके ये ख्याल आया कि प्रभु श्री राम के मंदिर को अब बनाना चाहिए यहाँ पर?
क्योंकि राम जी का मंदिर बन रहा है और राम जी आ रहे हैं तो उनके स्वागत में ही बन।
आप लोग भी खुश हैं, उत्साहित हैं?
बिल्कुल।
तमाम इसके पहले भी आप लोगों ने रंगोली बनाई होगी, लेकिन मंदिर की रंगोली बना पाना आपको लग रहा है कि एक उत्साह का विषय है?
बिल्कुल।
कैसा लग रहा है आप लोगों को?
काफ़ी खुशी हो रही है बनाते समय, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हाँ, काफी अच्छा लग रहा है। तो ये कलाकार यहाँ पर मौजूद हैं। आप देखिए कि किस तरीके से रंगों को भरने का काम किया जा रहा है। ये मंदिर के ऊपर का हिस्सा है गुंबद, और आप देखिए यहाँ पर जो ध्वज है लाल तरीके से इसमें कलर भरे गए हैं और बताया जा रहा है कि कुछ ही समय में ये पूरी जो प्रभु श्री राम के मंदिर की रंगोली है ये कंप्लीट हो जाएगी।